दोस्तों 10वीं पास चौकीदार की एक और नई वैकेंसी निकल के आ चुकी है और ये जो है एक अलग डिस्ट्रिक्ट का है। कल मैंने जो है आप लोग को एक और वीडियो बना के बताया था, वो किसी और डिस्ट्रिक्ट का था, वो वीडियो नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। इसी तरह से लगातार जो है अलग अलग डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है वैकेंसी आती रहेगी। इस चैनल के माध्यम से आप लोग को जानकारी मिलता रहेगा और आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आप किस डिस्ट्रिक्ट का जो है चौकीदार की वैकेंसी देखना चाहते हैं। इसका भी आवेदन शुरू कर दिया गया है। इसमें जो है 389 जो है पदों पे शानदार वैकेंसी है। कल की जो वैकेंसी निकाली गई थी उसमें 226 पोस्ट से वो जो है किसी और डिस्ट्रिक्ट की वैकेंसी, तो जिला वाइज जो है ये वैकेंसी निकल के आ रही है। आप वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको समझ में आ सके कि चौकीदार के पोस्ट पे फॉर्म भरने के लिए आपकी योग्यता क्या रखी गई है, एज लिमिट क्या रखी गई है, कितना दौड़ होगा, कितनी हाइट की रिक्वायरमेंट है, लिखित परीक्षा कब होगा और कैसे होता है, सारा चीज़ जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। As well as age limit भी क्या चाहिए, क्या जो है ये कौन से डिस्ट्रिक्ट से वैकेंसी निकल के आ रही है, सारी चीज़ों को हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। ये वैकेंसी परमानेंट जॉब होता है, 10वीं पास आप हैं, मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। चौकीदार, चौकीदार आप सबको पता है जो पंचायत स्तर पे वर्क करते हैं और आप सबको पता है कि जैसे कि थाना होता है, थाना में जो है कल अलग अलग पंचायत के जो है अलग अलग गाँव के जो चौकीदार होते हैं, तो उसी चौकीदार के पोस्ट पे ये वैकेंसी निकल के आ रही है और ये परमानेंट जॉब है। सैलरी भी ज़बरदस्त है, बीस हज़ार से प्लस आपको सैलरी स्टार्टिंग यहाँ में मिलता है, समझ रहे ना, अठारह सौ ग्रेड पे सैलरी यहाँ पे आपको मिलने वाली है। तो आइए जानते हैं इस वैकेंसी के बारे में। यहाँ पे देखिए अलग अलग जो है रिजर्वेशन वाइज यहाँ पे दिखाया गया है कि और अनारक्षित के लिए कितना पोस्ट है, अनुसूचित जाति के लिए कितना पोस्ट आते हैं, तो पिछड़ा वर्ग के लिए, पिछड़ा वर्ग के लिए, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए कितना पोस्ट है और पद का नाम चौकीदार है। 389 पदों पे शानदार जो है वैकेंसी निकल के आ चुकी है। तो आइए जानते हैं ये कहाँ से वैकेंसी निकल कर रही है। फ्रेंड्स ये वैकेंसी जो है उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी का कार्यालय गिरिडीह, गिरिडीह जिला की ये वैकेंसी निकल के आ रही है। आप किस जिला का वैकेंसी देखना चाहते हैं चौकीदार का, आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस चैनल पर लगातार जो है इस तरह की जितनी वैकेंसी आती है कवर की जाती है, जैसे कि डीलर की वैकेंसी, चौकीदार की वैकेंसी, जो कोई नहीं बताता है उस तरह की वैकेंसी जो है इस चैनल पे आपको देखने को मिलता है, क्योंकि ये जिला लेवल पे वैकेंसी होती है, ब्लॉक लेवल वैकेंसी होती है, तो इसको भी यहाँ पे कवर किया जाता है। अगर आपके जिला से है तो आप जरूर फॉर्म भरिए और आप हमें अगर आपके जिला का नहीं है तो अपने दोस्तों को शेयर करिए, बताइए कि इस तरह की वैकेंसी निकल के आई हुई है, इस जिला से निकल के आई हुई है, ताकि वो लोग एलिजिबल रहे, फॉर्म अप्लाई कर सके। तो गिरिडीह जिला जो है झारखंड का एक जिला है। अगर आप गिरिडीह जिला से आते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर 10 लोग भी कमेंट करके बता दें कि मैं गिरिडीह जिला से हूं तो मेरा ये वीडियो बनाना सक्सेसफुल रहेगा, मैं ये ऐसा मानूंगा, ठीक है ना। चलिए, विज्ञापन संख्या जीरो वन स्लैश दो हज़ार तेईस, चौकीदार स्वंग नियुक्ति परीक्षा दो हज़ार तेईस, सोलह दस से जो है इसका आवेदन स्टार्ट हो रहे हैं। सोलह दस से, अभी आपको आवेदन नहीं भेजना है, सोलह दस के बाद ही आप फॉर्म जो है यहाँ पे भेजेंगे। हालांकि ये वैकेंसी ऑफलाइन है तो ऑफलाइन में ही आपको फॉर्म भर के भेजना है। अभी ध्यान रहे, जो भी लोग फॉर्म भरेंगे वो सोलह दस के बाद ही फॉर्म भरेंगे। सोलह दस से आप फॉर्म भरना स्टार्ट कर दीजिएगा, उस दिन से भेजना भी स्टार्ट कर दीजिएगा। सोलह ग्यारह दो हज़ार तेईस तक आप जो फॉर्म को भरेंगे, अंतिम तिथि इसका जो है सोलह ग्यारह दो हज़ार तेईस से शाम पाँच बजे तक। और ऑफलाइन में फॉर्म भरना है, मैं बताऊंगा कैसे आप आवेदन जो है लिखेंगे, कैसे मैं आवेदन फॉर्म भरेंगे और सारा चीज़ बताऊंगा। वीडियो को आप सही से समझिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा सारा चीज़। देखिए यहाँ पे गिरिडीह जिला अंतर्गत चौकीदार स्वयं के पद पर सीधी भर्ती हेतु विज्ञापन, ये विज्ञापन यहाँ पे जारी किया गया। पदों का विवरण हमने स्टार्टिंग में ही दे दिया है। यहाँ पे आरक्षण, क्षेत्रीय आरक्षण सब चीज़ यहाँ पे लागू रहेगा। और यहाँ पे आ, हम समझते पहले समझते हैं कि यहाँ पे कौन लोग आवेदन करेगा। तो अभ्यर्थी हेतु आवास स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र होना चाहिए। देखिए एक ऐसी वैकेंसी है कि आपके अपने ही जिला के अगर आप हैं, मतलब जिस जिला से वैकेंसी निकल के आ रही है उसी जिला का आप हैं तो फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं। तो ये इसमें सबको आवेदन नहीं करेगा, समझ रहे हैं ना। मतलब ये गिरिडीह जिला से निकल के आ रही है तो गिरिडीह जिला के ही बच्चे यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। तो ये यहाँ पे आवासीय प्रमाण पत्र मैंडेटरी है यहाँ पे। और यहाँ पे आरक्षण का दावा करने वाले जो भी जाति आवासीय है वो सब अपना यहाँ पे देंगे ताकि उनको छूट मिल सके। फॉर्म भरने के लिए सौ रुपये का शुल्क इसमें लग रहा है। पिछली बार जो वैकेंसी आई थी वो दूसरे जिला का थी, उस जिला का आपने नहीं देखा वीडियो तो देख लीजिएगा, क्या पता वो आपके जिला से बिलोंग करता हो। इसी चैनल पर मिल जाएगा, चैनल पर जाके देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उसमें आवेदन शुल्क नहीं लग रहे थे फॉर्म भरने के लिए, इसमें आवेदन शुल्क लग रहे हैं क्योंकि वैकेंसी ज़्यादा है। तो यहाँ पे जो है सौ रुपये आवेदन शुल्क है और बाकी अगर कोई जो है अनुसूचित जाति के है तो उनको पचास रुपये आवेदन शुल्क यहाँ पे देना होगा। बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से उपायुक्त गिरिडीह और पदनाम से गिरिडीह से आपको भुगतान करना होगा। आप जो है डीडी बनवा लेंगे बैंक में जाके। और यहाँ पे दिया गया किस नाम से आपको बैंक ड्राफ्ट बनवाना है। अब यहाँ पे समझते हैं शैक्षणिक योग्यता, तो दसवीं पास आप हैं तो आप आवेदन दे सकते हैं। आपका चरित्र अच्छा होना चाहिए तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको लगेगा यहाँ पे, तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा। उम्र सीमा न्यूनतम अठारह वर्ष बोला गया है। अब अलग अलग जो है कैटेगरी वाइज उम्र सीमा में छूट मिलता है, तो तीस छः दो हज़ार तेईस को आपकी न्यूनतम उम्र अठारह वर्ष होनी चाहिए। अधिकतम उम्र अनारक्षित के लिए पैंतीस वर्ष यानी जनरल के पैंतीस वर्ष, बीसी बीसी के लिए सैंतीस वर्ष, महिला जनरल बीसी ईबीसी के लिए अड़तीस वर्ष और अनुसूचित जाति पुरुष महिला के लिए चालीस वर्ष का यहाँ पे अपर एज में छूट रहेगा। आप एज की गणना जो है तीस छः दो हज़ार तेईस को करेंगे। इसके बाद यहाँ पे जो है अभ्यर्थी को संबंधित बीट क्षेत्र का स्थायी निवास होना अनिवार्य है और अभ्यर्थी का साइकिल चलाना जो है ज्ञान आवश्यक होगा। तो ये जो है आपका एलिजिबिलिटी है, दसवीं पास होना चाहिए, जिस जिला से वैकेंसी निकल के आ रही है उस जिला का स्थायी निवासी होना चाहिए और साइकिल का ज्ञान होना चाहिए। अब यहाँ पे नियुक्ति प्रक्रिया बोला गया, सबसे पहले लिखित परीक्षा आपका कंडक्ट करेगा और पचास अंकों का लिखित परीक्षा ली जाएगी। लिखित परीक्षा में जिला से संबंधित सामान्य ज्ञान, अगर गिरिडीह जिला गिरिडीह जिला से आप हैं तो गिरिडीह जिला की जानकारी आप निकाल लीजिएगा। स्थानीय भाषा से प्रश्न पूछे जाएंगे। लिखित परीक्षा में 30 परसेंट अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा और सफल उम्मीदवारों की सूची वन बाई थर्ड की संख्या में तैयार किया जाएगा। जितनी वैकेंसी है उसके तीन गुना तीन गुना जो है बच्चों को यहाँ पे जो है ये लोग क्या करेंगे, शारीरिक मापदंड के लिए सिलेक्ट करेंगे, मेरिट बनाएंगे। तो 30 परसेंट से अधिक नंबर आप लाइएगा तभी आप मेरिट में आ पाइएगा। शारीरिक मापदंड होगा सबसे पहले लिखित परीक्षा के बाद, अगर लिखित परीक्षा में सब आप जो है सफल होते हैं तो आपको जो है फिजिकल होगा। फिजिकल में बोला गया है कि आपकी हाइट नापी जाएगी, सामान्य श्रेणी के लिए 160 सेंटीमीटर, पिछड़ा होते हैं तो पिछड़ा के लिए 160 सेंटीमीटर, अनुसूचित जनजाति के लिए 155 सेंटीमीटर और महिलाओं के लिए 148 सेंटीमीटर। महिला में सब कैटेगरी के महिला आ जाएंगी, 148 सेंटीमीटर मिनिमम हाइट होनी चाहिए। इसके बाद से आपको दौड़ भी होता है, शारीरिक यहाँ पे जांच के बाद आपको दौड़ करना होता है। तो दौड़ यहाँ पे देखिए, जितना दौड़ेंगे, जितना कम समय लेंगे दौड़ने में, उतना अच्छा अंक मिलेगा। तो यहाँ पे पाँच मिनट में पुरुषों के लिए यहाँ पे एक मील का दौड़ करना है, महिलाओं को भी एक मील ही करना है, लेकिन यहाँ पे समय निर्धारित है। पुरुषों को पाँच मिनट से पहले अगर वो कोई कंप्लीट कर लेता है तो बीस अंक मिलेंगे और पाँच मिनट छः मिनट के बीच करेंगे तो आपको जो है दस अंक मिलेंगे। अधिक समय लेने वालों को जो है हटा दिया जाएगा, मतलब वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। महिलाओं के लिए आठ मिनट अगर कोई दौड़ करती है महिला, उनको बीस अंक मिल जाएंगे और महिला आठ मिनट और दस मिनट तक करती हैं तो उनको दस अंक मिलेंगे और उससे ज़्यादा समय लेंगी तो उनको छांट दिया जाएगा। तो एक मील का दौड़ आपको करना है। इसके बाद से यहाँ पे आपको जो है मेधा सूची, लिखित परीक्षा में प्राप्त अंक, शारीरिक जांच में प्राप्त अंक के अनुसार जो है आपका यहाँ पे मेधा सूची बनने वाला। तो जितना अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे उतना अच्छा आपके लिए सही रहेगा। वेतनमान यहाँ पे देखिए, मैंने बताया ना ग्रेड पे अठारह सौ यहाँ पे रहने वाला है, यानी आपकी स्टार्टिंग सैलरी जो है ना ज़बरदस्त होती है। यानी आपकी स्टार्टिंग सैलरी जो है ना फ्रेंड्स बीस से पच्चीस के आसपास जो है डिपेंड करता है। डी ए पी अलाउंसेस वगैरह क्या लोग देते हैं, पुलिस विभाग की अलग ही मतलब होती है डी ए पी ए। तो बीस से पच्चीस हज़ार स्टार्टिंग सैलरी और आपके अपने ही जिला में रह के काम करना है, परमानेंट जॉब है, साठ वर्षों वाली जॉब है, समझ रहे ना। तो ये ज़बरदस्त वैकेंसी है। आवेदन अब बताया गया कि कैसे आपको करना है, आवेदन करने की प्रक्रिया क्या है। तो सोलह दस से इसका आवेदन शुरू होगा, सोलह दस से आप लोग फॉर्म भरना स्टार्ट करिएगा। अभी भर के भेजिएगा तो रिजेक्ट हो जाएगा, ध्यान रहे। तो सबसे पहले बोला गया कि आवेदन जो है कैसे करना है, तो चौकीदार नियुक्ति संबंधित योग्यता जो भी रखने वाले अभ्यर्थी हैं उनको जो है आवेदन पत्र डाउनलोड करना है, उसको भरना है। भरने के साथ साथ जो भी दस्तावेज बोला गया उसको स्व अभिप्रमाणित करना है, एक एक फोटोकॉपी करा के और उसके साथ भेजना है। अगर आपका एप्लीकेशन फ़ी लग रहा है तो एप्लीकेशन फ़ी आप डीडी बनवा लेंगे और डीडी का आप ओरिजिनल पेज वहाँ रख देंगे, फोटोकॉपी नहीं डीडी का, डीडी का ओरिजिनल। अब देखिए शैक्षणिक अंक प्रमाण पत्र और जो समक्ष पदाधिकारी द्वारा निर्गत स्थानीय निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र है, वो सब आप अटैच करेंगे। जन्म तिथि से संबंधित उसका शैक्षणिक प्रमाण पत्र, मैट्रिक का मार्कशीट अपलोड कर, मतलब स्कैन करके, सॉरी फोटो कॉपी करके, यहाँ तो ऑनलाइन नहीं ना है, देखिए बार बार वही आ रहा है, चलिए समझ लीजिएगा आप लोग ऑफलाइन है, तो उसको फोटो कॉपी करा के और आप देंगे। उसके बाद से चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको देना है और लिफाफे के ऊपर विज्ञापन संख्या लिखना है, जीरो वन स्लैश दो हज़ार तेईस ये इसका विज्ञापन संख्या है, ठीक है ना। तो और किस आवे, आवेदित पद का नाम भी लिखना है, जैसे आप लिखिएगा आप आ, विज्ञापन संख्या इतना, चौकीदार पद के लिए आवेदन, ऐसे, ठीक है ना। बीट संख्या, ग्राम का नाम, संबंधित पंचायत का नाम, अंचल का नाम एवं थाना जो है अवश्य अंकित करेंगे। यानी लिफाफा जो आप खरीदेंगे, मान लीजिए ये लिफाफा है आपका, ठीक है। अब लिफाफा में सबसे ऊपर में ही आपको ये चीज़ मेंशन कर देना है, विज्ञापन संख्या, आवेदित पद का नाम चौकीदार, बीट संख्या, ग्राम, ग्राम का नाम और संबंधित पंचायत, अंचल और थाना का नाम आपको लिखना है, ठीक है ना। अभी नीचे आएगा, दिखाऊंगा बीट संख्या क्या है, नीचे आप देख लेंगे। और उसके बाद से टू में यहाँ पे लिखना है जहाँ भेजना है, अभी मैं दिखाऊंगा वो भी कहाँ भेजना है, और फ्रॉम यहाँ आप लिख दीजिएगा। इसके अंदर अपना सभी जो है डॉक्यूमेंट्स, डीडी जो पैसे लग रहे हैं वो, और इसके बाद से जो भी ये डिटेल्स यहाँ बोला गया, जाति निवास आय, ये सब जो है आय नहीं, जाति निवास और अपना मैट्रिक का सर्टिफिकेट, मार्कशीट, वो सब फोटो कॉपी करा के इसके अंदर रख के आपको भेजना है। संबंधित जो है डाक से भेजना है। अब कहाँ भेजना है देखिए यहाँ पे दिया गया है, आवेदन भेजने का पता इस जो है एड्रेस पे आपको भेजना है। ये पूरा एड्रेस जो है आप नोट कर लेंगे, इसी एड्रेस पे आपको भेजना है। और जो है यहाँ पे देखिए सोलह ग्यारह तक आप भेज दे सकते हैं, सोलह ग्यारह के पहले आपका पहुँच जाना चाहिए, ध्यान रहे। और ये सब जो है जानकारी आपको उसके अंदर रख के भेजना है। और यहाँ पे बोला गया कि आप जो है निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट दोनों में से किसी माध्यम से आप भेज सकते हैं, यहाँ पे ये दिया गया है। अब यहाँ नीचे में आपको जो है इसका आवेदन फॉर्म मिलेगा और यहाँ देखिए बीट संख्या भी दिया हुआ है। देखिए रिक्त बीट में पंचायत का नाम, अभियुक्ति, ठीक है, और यहाँ पे रिक्त बीट का ग्राम का नाम और रिक्त बीट की संख्या, बीट संख्या यहाँ दिया हुआ है, देख रहे हैं ना, ये बीट संख्या है। और यहाँ पे थाना का नाम दिया हुआ है, अंचल का नाम दिया हुआ है और अंचल का क्रमांक संख्या दिया हुआ है। तो यहाँ पे दिया गया है कि किस अंचल में कौन से बीट संख्या से किस जो है ग्राम के नाम पे जो है वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। तो आप जब फॉर्म भरेंगे तो बीट संख्या यहीं से निकालेंगे। तो आप इस पंचायत के निवासी होने चाहिए, इस अंचल के निवासी होने चाहिए, तो ही आप जो है आवेदन कर पाइएगा। अगर आप दूसरे अंचल के दूसरे पंचायत के निवासी हैं तो आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से आप देख लेंगे किस किस पंचायत में आपके पंचायत में वैकेंसी है कि नहीं है। तो सभी पंचायत में वैकेंसी निकली हुई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। पूरा ये पीडीएफ दिया हुआ है। अगर आप ये पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए, या लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, डायरेक्ट आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। या आप गिरिडीह की जो ऑफिशियली वेबसाइट है Giridih dot N I C dot in, वहाँ पर भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ देखिए सभी पंचायत वाइज जो है यहाँ पे दिखाया गया है, यानी तीन सौ नवासी यहाँ पे देख सकते हैं टोटल यहाँ पे क्रमांक संख्या दिया हुआ है। इसमें तमाम पंचायत का जो पूरे जिला का पंचायत का यहाँ पे नाम दिया हुआ है। ये आवेदन फॉर्म है, इसी को आपको जो है भरना है या फोटो चिपकाना है और ये सब आप लिखेंगे, अंचल का नाम, थाना का नाम, अंचल का क्रमांक संख्या, आवेदित बीट का संख्या, ये सब आप लिखेंगे और ग्राम पंचायत का नाम, ये सब आप लिखने के बाद से आप ये अपना जो है नाम हिंदी में, अंग्रेजी में, पिता का नाम हिंदी अंग्रेजी में, जन्मतिथि, फिर शब्दों में जन्मतिथि लिखना है, इस तारीख को आपका उम्र कितना हुआ, माह दिन, आप कितने साल के हो गए, अभ्यर्थी का यहाँ पूरा पता पिन कोड के साथ, पत्राचार का पता, इसके बाद से राष्ट्रीयता, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सब भरेंगे। आवेदन में कोई शारीरिक पहचान आपको बताना है या बोर्ड अपनी दसवीं की जानकारी भरेंगे। इसके बाद से अपने कोटि के बारे में बताएंगे, लिंग बताएंगे, महिला है कि पुरुष है। इसके बाद से दिव्यांग है तो टिक करेंगे, वरना इसे छोड़ेंगे। और इसके बाद से खिलाड़ी हैं आप तो खिलाड़ी का प्रमाण पत्र संख्या वगैरह देकर और उसका अटैच करेंगे। उसको से बैंक ड्राफ्ट की जानकारी यहाँ पे देना है, यहाँ पे ड्राफ्ट संख्या, दिनांक, बैंक का नाम, राशि, ये सब मतलब भरेंगे। इसी को आपको जो है अटैच करना है, ये भी आपको अटैच करना है, अभ्यर्थी द्वारा भरा जाएगा। इतना जानकारी आप खुद भरेंगे, ये वाला जानकारी आप नहीं भरेंगे, ठीक है। और उसके बाद से इसी को जो है भरना है और इसी को आपको भेजना है। सोलह तारीख से आप भेजना स्टार्ट करिएगा। वीडियो में बहुत पहले ही ला दिया हूँ क्योंकि Notification बहुत पहले ही जारी हो गया है। तो सोलह तारीख से आप लोग जो है फॉर्म भरना स्टार्ट करिएगा सोलह अक्टूबर से, ध्यान रहे सोलह दस दो हज़ार तेईस से फॉर्म अभी मत भर के भेज दीजिएगा, पता चला आपका रिजेक्ट हो गया, ठीक है ना। और सोलह ग्यारह तक आप जो है भेज सकते हैं इस आवेदन फॉर्म को। तो I hope friends आप लोग समझे होंगे। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आप अपने जिला का नाम और डिस्ट्रिक्ट ये जरूर मेंशन करिए ताकि हम उसके ऊपर जांच पड़ताल करिए, मेरी टीम जांच पड़ताल करेगी कि आपके जिला में वैकेंसी आए कि नहीं आया है। इसी तरह से हमने जांच किया कल तो देखा कि गिरिडीह में वैकेंसी चल रही है, तो मैंने आप लोगों को सोचा बता दूं। I hope friends आप लोग समझ में आ गया होगा कैसे इसके लिए आवेदन करना है, क्वालिफिकेशन, सिलेक्शन प्रोसेस, हाइट, दौड़, सब चीज़ मैंने बता दिया। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।